हमारे जो एक्सपर्ट का नंबर दिया हुआ है उस पर बात करें और क्लियर क्लियर समझे कि कौन सा जो है हमारे लिए बेटर ऑप्शन है करियर में। वाह my dear students, आप मुझे दिल से ढूंढ रहे थे और मैं आपके सामने आ गया। मैं Mithilesh Sir आपको Education Ji में स्वागत करता हूं। बच्चों, आप इस चैनल के बारे में तो जानते ही हैं कि एजुकेशन रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले चैनल पे आपको मिलता रहता है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको कॉलेजेज, यूनिवर्सिटीज़, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है, जो स्कूल्स है, उसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। अगर आपको एडमिशन रिलेटेड इन्फॉर्मेशन किसी भी चीज़ का चाहिए तो आप हमारे एक्सपर्ट का जो नंबर दिया हुआ है उस पर आप बात कर सकते हैं बच्चों। हाँ, और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज़ ये है कि जो 10th का सीबीएसई का रिजल्ट है फिफ्टींथ जुलाई मीन्स कल जो रिलीज हुआ है उसके बारे में हम तो चर्चा इस वीडियो में करेंगे कि बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट है वो अच्छा आया है। मतलब मान के चलो कि 91.46% जो है वो स्टूडेंट्स पास हुए हैं। ये अच्छा रिजल्ट है in comparison to last year. तो अगर बात करें कि जो 95% जो है उससे जो ऊपर रिजल्ट है वो लगभग 41,000 स्टूडेंट है वो 95% से ज़्यादा स्कोर किए हैं, तो ये अच्छी बात है। और अगर बात कर लो कि 90% से ज़्यादा स्कोर करने वाले स्टूडेंट कितने हैं, लगभग 1,80,000, हाँ 1,80,000 स्टूडेंट्स जो है बच्चे वो एक पार है 90% से ऊपर। तो इसका मतलब देखा जाए कि लोगों ने, बच्चों ने जो है अच्छे स्कोर किए हैं। तो जो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो कुछ गार्जियंस के लिए भी है ये वीडियो, जो देख सकते हैं और वो समझ सकते हैं कि अभी क्या सीन चल रहा है। बताता हूँ मैं। 10th के ही रिजल्ट पर जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने आपको ट्वीट करके आशीर्वाद दिया है और उन्होंने आपको कंग्रेचुलेशन भी बोला है कि आप अच्छा से स्टडी करो। और उन्होंने कुछ पॉइंट्स बताए हैं और कहे हैं, मैं वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि उन्होंने बताया एक चीज़ कि ये जो रिज़ल्ट है बच्चे, वो एक रिज़ल्ट आपको पूरा चीज़ का डिफाइन नहीं करेगा। हाँ, जो बच्चे का थोड़ा रिज़ल्ट कम आया है, जो 10th में और 12th में भी, उनके लिए मोदी सर ने लिखा है कि आप एक रिजल्ट से हर चीज़ डिफाइन नहीं होता है, आप आगे बढ़ो और आगे का देखो, आप बहुत सारा आश्चर्यजनक जो काम है वो आप कर सकते हो। तो ये उन स्टूडेंट के लिए मोदी जी ने बताया है कि घबराने वाली कोई बात नहीं है। क्लियर है बच्चों? तो ध्यान रखना है। और एक मैं थोड़ा सा शेयर करना चाहता हूँ, आज ही का बात, आज ही का हमारा एक डिस्कशन एक गार्जियन के साथ हुआ है जो हमारे जान पहचान के भी है। तो उन्होंने बात किया कि मेरा बच्चे ने 95% स्कोर किया है लगभग 10th में, तो आगे फ्यूचर में उनका करियर के लिए क्या किया जाए। तो मैं थोड़ा सा अपना शेयर करना चाहता हूँ जो आज बात हुआ है। तो उनका कुछ क्वेश्चन था, क्या मैं 12th का है वो ना करा के क्या मैं डिप्लोमा के में कहीं एडमिशन करा दूं, क्योंकि अभी ट्वेल्थ बेसिस टेंथ बेसिस पे जो है वो डिप्लोमा में एडमिशन मिल रहा है, उनका कहना था। तो और एक और उनका क्वेश्चन था, क्या हम प्लस टू करा दे और कुछ अच्छा आगे आईआईटीज़ और एनआईटी का प्रिपरेशन करा दे या क्या करे, उनको समझ नहीं आ, आ रहा था। तो मैं मानता हूं कि बहुत सारे गार्जियंस या बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन हो सकता है। तो जो हमने बात किया वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो मैंने बताया कि देखिए, जो अगर पॉलीटेक्निक या डिप्लोमा की बात किया जाए तो वो 10th पे 3 ईयर का कोर्स है, तो वो आप करवा सकते हैं। लेकिन अगर कॉलेज बहुत अच्छा मिल रहा है आपको तब आप उसके लिए जा सकते हैं। लेकिन मान लेते हैं कि हमको लोअर लेवल या मिडिल लेवल का कॉलेज मिल रहा है तो उसमें जाने से कोई ख़ास फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मान लेते हैं कि एक छोटा जूनियर डिग्री का कोर्स करके जॉब आपको मिल जाएगा, प्रैक्टिकल नॉलेज दिला देंगे, लेकिन वो इन फ्यूचर सब कुछ यही हो जाएगा ऐसा नहीं है, आपको बीटेक का कोर्स भी करना पड़ेगा। तो पहला तो बात यह हुआ कि आपको आगे भी स्टडी करना पड़ेगा, सिर्फ डिप्लोमा करके काम बन नहीं जाने वाला है। तो मैंने उनको सजेशन के रूप में ये बताया कि आप 12th बच्चे को करने दो, अभी एडमिशन मत कराओ आप डिप्लोमा में, और उनको आईआईटी का प्रिपरेशन, ट्रिपल आईटी, एनआईटी का प्रिपरेशन करने दो उनको, ताकि वो एक्सप्लोर कर सके कि आगे क्या है। क्लियर है? तो वो डिस्कशन कर रहे हैं अभी अपने में, और कुछ ऐसा आता है कि क्या वो करते हैं तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और ये सभी बच्चों का क्वेश्चन हो सकता है, इसीलिए मैंने ये डिस्कशन इस वीडियो में किया है। तो कन्फ्यूजन होने वाली बात नहीं है। जो बच्चों का रिजल्ट अगर 90% से एबव है और उन्होंने रियल में अच्छे से स्टडी किया है तो आप अच्छे स्टडी के लिए जाइए। अभी डिसीजन मत लीजिए कि बस सिर्फ यही करके हम सेटल्ड होना चाहते हैं किसी छोटे चीज़ों में, नहीं। आप बड़े सोचोगे, बड़े चीज़ के लिए टारगेट करोगे तभी तो कुछ गेन कर पाओगे। तो एक चीज़ समझ लो कि बड़ा सोचना ज़रूरी है, साथ में करना भी ज़रूरी है। क्लियर है? अगर आईआईटी आज माइंड में बैठा रहे हो बच्चों कि मेरे को क्लियर करना है, तो उस लेवल का आपको प्रिपरेशन भी करना है। क्लियर है? तो मैं क्या करता हूं कि उसी तरह का जो कुछ कोर्स है जो 10th के बाद किया जा सकता है, जो अच्छा है, उसका मैं डिस्कशन थोड़ा सा इस वीडियो में कर लेता हूं। वैसे मैंने एक वीडियो बना रखा है career after 10th कि 10th के बाद क्या क्या कर सकते हैं, 12th के बाद क्या क्या कर सकते हैं, तो उसको आप मैं उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, बच्चे आप वहाँ से देख लेना। थोड़ा सा मैं हाईलाइट भी कर देना चाह रहा हूँ कि जो बच्चे इंटरेस्ट दिखा रहे हैं तो अगर उनको समझ आ रहा है अच्छा चीज़ में, तो अगर करना चाहते हैं तो अपने सबसे पहले इंटरेस्ट को देखें। क्या देखें? इंटरेस्ट को। मेरा इंटरेस्ट किस फील्ड में है, और इतना जल्दीबाजी करने की ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ के बारे में समझ लेना है, क्या मेरा इसमें इंटरेस्ट है कि नहीं, इसमें है कि नहीं, पहले उसके बारे में जान लेना है। जैसे अगर बात करते हैं, कोई बच्चा किसी के कहने पे साइंस ले लिया, कोई आर्ट्स ले लिया, कोई कॉमर्स लिया, नहीं, आपका क्या इंटरेस्ट है। मान लेते हैं कोई स्टूडेंट्स का जो है वो नेचर के बारे में, साइंस में क्या हो रहा है, जैसे मोबाइल ये जो है उसका क्या फंक्शन है, ये सब के बारे में जानना है, तो वो क्या करेंगे, वो साइंस उनको लेना और वो ले लेंगे आर्ट्स किसी के कहने पे, तो नहीं, वैसा नहीं करना है। कहीं भी सिलेक्शन बच्चा करना है तो अपने इंटरेस्ट पे करना है। और मैं गार्जियन से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि बच्चे को इंटरेस्ट को ज़रूर जाने, क्योंकि सारा करना उन्हीं को है, आपको कुछ नहीं करना है। जो आपको करना था आपने अपने लाइफ में किया है ना, तो उनको आप करने दीजिए। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि उनको समझ उतना नहीं है, लेकिन उतना इतना तो उनको पता है कि मेरे को इंटरेस्ट क्या है, मेरे को आगे समझ क्या चीज़ आता है, तो उनको इतना एटलीस्ट आइडिया है बच्चे को, तो उनको करने दीजिए। और ऐसा नहीं है कि कोई फील्ड अगर वो चूज लेते हैं, चूज कर लेते हैं तो वो वो उसमें कुछ है ही नहीं, ऐसा नहीं है। फील्ड सभी अच्छा है, करने का जुनून होना चाहिए। अगर बच्चे के अंदर करने का जुनून है तो उन्हें आप करने दीजिए। क्लियर है? हाँ, और मैं गार्जियन और जो स्टूडेंट हैं उनसे बताना चाहता हूं कि अगर आपको करियर के बारे में कि सर 10th का रिजल्ट इतना आया है तो मुझे क्या करना चाहिए, मुझे ये ये इंटरेस्ट है, तो मैं आपको गाइड कर सकता हूं। मैं सिर्फ वीडियो बना दिया उससे आपका सॉल्यूशन नहीं हो जाएगा। मैं आपको पूरा चीज़ों को क्लियर क्लियर करके हमारे जो एक्सपर्ट का नंबर दिया हुआ है उस पर बात करें और क्लियर क्लियर समझे कि कौन सा जो है हमारे लिए बेटर ऑप्शन है करियर में। मैं आपको इसीलिए बोल रहा हूं कि आप हमसे जुड़े, क्योंकि हमारा जो एक्सपर्ट है वो लगभग 8 से 10 साल से काम हमारे साथ कर रहे हैं, तो उन्हें सारे चीज़ों का आइडिया है। हमारा ग्रुप बड़ा है, उसमें सारे लोग जुड़े हुए हैं और हम लोग एक साथ वर्क कर रहे हैं। सिर्फ यही हमारा मोटो है कि सारे स्टूडेंट्स, सारे जो बच्चे हैं वो अच्छे से स्टडी करें और अच्छे कॉलेज में पढ़ाई करें। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में बच्चे। Bye, take care, see you again.